Hi friends, नमस्कार। आज हम बात करेंगे ये श्वेत पत्र क्या होते हैं। अभी 2 दिन पहले राहुल गांधी जी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, उसमें उन्होंने एक श्वेत पत्र जारी किया था। अब उन्होंने श्वेत पत्र जारी किया तो यार अब लोग अधिकतर ये सोचते हैं कि श्वेत पत्र क्या क्या होता है और उन्होंने जारी क्यों किया, आज इसके बारे में अपन जानेंगे। आइए देखते हैं shwet patra kya hota hai। यह एक तरह का लिखित दस्तावेज होता है जिसमें सरकार, यह एक तरह का लिखित दस्तावेज हो जाए, आप यूँ कह सकते हैं एक तरह का डॉक्यूमेंट होता है। उसमें आप या तो कोई भी सरकार जारी कर सकती है, पार्टी जारी कर सकती है, या कोई भी कंपनी, संस्था, कोई भी जारी कर सकता है। इसमें कोई वो बड़ी बात नहीं है। अब इसमें होता क्या है वो देखिए, इसमें क्या होता है, किसी विषय, मुद्दे, नीति अथवा समस्या पर जानकारी, सोच या विचारों को स्पष्ट करती है। मतलब कोई भी पार्टी हो या सरकार हो या कोई भी संस्था हो, अगर कोई श्वेत पत्र जारी करती है तो उसमें क्या होता है, उसमें किसी विषय के ऊपर, किसी मुद्दे के ऊपर विचार प्रस्तुत किए होते हैं, या फिर कोई समस्या होती है तो उस समस्या को कैसे हल किया जाता है उसके बारे में उसमें चर्चा की जाती है, या उसमें किसी समस्या का जो सुझाव है, किस किस तरीके से उस समस्या को दूर किया जाए, उसे सुझाव दिया जाएगा। मतलब एक तरह का ये डॉक्यूमेंटेशन होता है, उसमें किसी चीज़ के बारे में पूरी विस्तृत जानकारी दी हुई होती है कि आपको कैसे काम करना है, कैसे आगे बढ़ना है, वो सारे जानकारी उसमें दी गई। तो ये श्वेत पत्र होता है। इसकी शुरुआत ब्रिटेन से हुई और 1922 में पहला श्वेत पत्र जारी किया गया। ये नोट कर लेना, आपके जीके में काम आ सकता है, अच्छा क्वेश्चन है कि शुरुआत ब्रिटेन से हुई थी और 1922 में चर्चिल व्हाइट पेपर पहला श्वेत पत्र माना गया था। पहला व्हाइट पेपर श्वेत पत्र माना गया है, ब्रिटेन में इसकी शुरुआत हुई थी। अब इसमें यह सिर्फ सरकारी गवर्नमेंट ही इसमें जारी नहीं करती, कोई संस्था या कोई कंपनी भी इसको जारी कर सकती है। इसको सिर्फ एक सरकारी दस्तावेज नहीं माना जाता है। अब कंपनी कैसे जारी कर सकती है? कंपनी अपने एम्प्लॉय के रूल्स रेगुलेशन उस श्वेत पत्र में जारी कर सकती है, उनको क्या क्या एडवाइस देनी होती है उस श्वेत पत्र में जारी कर सकती है। कोई संस्था है, जैसे कोई एनजीओ है, तो क्या श्वेत पत्र जारी करता है कि किस चीज़ को लेकर क्या क्या प्रोग्राम तय करने हैं तो उस श्वेत पत्र में जारी कर सकते हैं। कौन सा हमें प्रोजेक्ट करना है, उस प्रोजेक्ट की क्या क्या कमियां हैं, क्या क्या खूबियां हैं, तो उस श्वेत पत्र में जारी कर सकते हैं अपने एम्प्लॉय के लिए। यह श्वेत पत्र है। अब रही बात, राहुल गांधी जी ने एक श्वेत पत्र जारी किया गया, तो वो श्वेत पत्र क्या था और क्यों जारी किया? श्वेत पत्र corona की तीसरी लहर के बारे में जारी किया गया और राहुल गांधी जी ने कहा था कि यार कि मैं कोई सरकार की कोई निंदा नहीं कर रहा हूँ। उसमें उस श्वेत पत्र में यह था कि corona की तीसरी लहर से कैसे निपटा जाए। उन्होंने उस तीसरी लहर में सरकार को सुझाव दिया था कि ये आपको करना है। जब corona की फर्स्ट और सेकंड वेव आई थी तो उनका यह मानना था कि सरकार सफल नहीं हो पाई इस corona को निपटने के लिए, तो उन्होंने अपनी तरफ से, अपनी पार्टी की तरफ से एक श्वेत पत्र गवर्नमेंट को दिया। उसमें कुछ सुझाव दिए कि तीसरी corona लहर से गवर्नमेंट कैसे निपटे और क्या क्या आपको सावधानी रखनी है और आगे आपको क्या क्या प्रिकॉशन रखने हैं और गवर्नमेंट को क्या क्या कदम उठाने चाहिए, वो उन्होंने श्वेत पत्र में डाला है। तो आज मैंने आपको पता है कि श्वेत पत्र क्या होता है और कैसे ये काम करता है।
इसी के साथ देखते रहिए मेरे वीडियो। अगर आपको पसंद आए मेरा वीडियो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो मैं आपके लिए लाता रहूँगा।